मुझे याद है आज का दिन आजी के दिन 16 दिसंबर को निर्भया पर हमला हुआ था मुझे याद है वो आक्रोश इस हैवानियत के खिलाफ मुझे याद है वो सैक्रो हजारो आवाजे जो इनसाफ के लिए उठी थी देश और दुनिया से और इनसाफ हुआ भी लेकिन हिंसा और बलातकार जारी है दिल्ली में निर्भया कान के बाद बलातकार की संख्या दुबनी बढ़ी है हिंदुस्तान में हर बाइस मिनिट में एक नया रेट के इस दर्ज होता है हिंसा और बलातकार इसलिए आम है क्योंकि तुम हर बार नियाई के चंगों से बच जाते हो क्योंकि तुम्हें लगता है कि मैं शरम की मारी चुप रहूंगी अगर मैं बोली भी तो तुम्हें लगता है कि तुम चुप करवा सकते हो एक विदायक के द्वारा एक महिला के सुद्वारा इस बलातकार करना महिला पे और उसको जूटे इल्जाम लगा के जेल में डालना एक तरह से मतलब पावर का किस तरह का मिस्यूज हो सकता है मुझे और मेरे परिवार को ड़रा धमका कर तुम ये सुनश्चित कर लेते हो कि मैं इस बारे में किसी को कुछ ना कहूँ अगर मैं दले थूँ तो ये धमकी और भी भयानक हो जाती है और इसकी आज में मेरा पुरा समुदाए भी जलता है गेर में बैस्चर आग गई थू अदूर आगे पापी पाई नीचे वाटी थी दोनों एक ने मोवांदा आग सापी थी एक ने दोनों आदवांदे सापी थी कर दोनों आदूर आगे पाई करना है अगे अगे आगे डो दिन तक किसी से एक तो तेरे यूट्थे पती को दोनों का माड़ दोनों काम बार होसे काम बार है काम बार है नो कै तो पहे जातो कलू कच्छिए ज़ना क्रोश के कारण निर्भया के हमलावरों को सजा हुई लेकिन हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि दिल्ली में पिछले साल हुए 706 केसों में निर्भया केस को छोड़कर बाकी 705 केसों में किसी को भी दोशी नहीं पाया गया मेरे देश में सर्फ 25 प्रतिश्रत केसों में सजा होती है अगर मैं और मेरा परिवार रिपोर्ट करने की हिम्मत जटाते हैं तो अक्सर पुलीस रिपोर्ट नहीं दर्ज करती मेरे पुडी देश बाइट नहीं प्रतिश्रत करके इमिडेटी ओधी इंफर्मेशन पुलीस नो पीजेती है मेरी महफूज़की की फिक्र मुझे लगी रहती है और पित्र सत्ता की नेमों पर चलने वाला ये समाज मेरी सुरक्षा के नाम पर मेरे ही आजादी को छीनता है अजय जाओ गोदन लागड़ा जादी के लो धुन्ये लाजादी के लो पानी लाजादी के लो दुकान लाजादी के लो बलातकार को इज़ट लुट जाना क्यों कहते हैं? बलातकार के बाद क्यों मुझे कहा जाता है कि मैं किसी को मुझ दिखाने के लायक नहीं रही? क्यों अब तक कोई बलातकारी शर्म से डूबा नहीं? क्यों अब तीस तारीक को उनको सिजिरियन हुआ ओप्रेशन के द्वारा उन्होंने एक पच्ची को जनम दिया और तीस तारीक को तीन बजे उनकी मृत्ती हो गए और एक तारीक को मिट्टी हुआ दिखाने भी गावाने लोगोंने कोई सपोर्ट नहीं किया यहां तक कि मिट अक्सर मुझे कहा जाता है कि मुझे पर हमले की वज़ा मेरा अपना चालचलन है अक्सर मुझे कहा जाता है कि कलती मेरी ही रही होगी तो कोई मुझे बता दे कि साथ साल की लड़की का शिकार जब होता है तब उसके चालचलन में क्या गलती रही होगी जब मैं पुरुष के अहम को ललकारती हूँ, जब मैं तुम्हारी इच्छाओं को ठुकराती हूँ, जब मैं अपनी मन से सोचती हूँ, तो तुम्हारी मर्दानगी मुझे सबक सिखाने चली आती है. पित्र सत्ता का वजूद बनाए रखने के लिए बलातकार एक हधियार है तुम्हारे लिए. उनलोग दहेज को मांग दो हम बोले कि आप और आपके भाई रोड पर काकोड़ा रहें को प्रूद बहेखने जाए तो गाली द बोलें, तभशा को घृत रहें चॉर करें, पिर उसके बाद उन्हों निकाला रहा है बोला कि अब बोड़ो आप चलो भी अभी चलो भी नहीं वरनो इसे चाकू से मार देंगे तो हमने इसारे में काल किया यहीं जाएंगा तो फिर उसके बाद एक तरह दो लोग पकड़े हाथ पर एक तरह बोड़ो नहीं हमार साथ गं स्पूँ को जा करना चाहिए और क्या सोचना चाहिए यह कहना तुम छोड़ो अब बलात कार तब बंद्योगा जब तुम ये अपेकशा छोड़ोगे कि मैं तुम्हारे लिए खाना बना दूँ और तुम्हारे कप्ड़े दो दूँ. सिर्फ इसलिए कि तुमने मुझसे शादी की है. तब बंद होगा जब मैं क्या कर सकती हूँ और क्या नहीं कर सकती हूँ, ये ते करना तुम छोड़ दो. तब बंध होगा जब तुम मुझे अपने बराबर समझो सिर्फ उसलाने के लिए बराबरी नहीं लेकिन बराबरी अधिकार में, अफसर में, मिलकियत में, जाइदार में बराबरी हर उस चीज में जिसका मज़ा तुम युगों से उठाते आए हो मैं निर्भया हूँ, मुझे डर मेरी, मैं अपनी जिनकी कैसे जीए, ये तै करना तुम छोड़े